Guys, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in this channel. तो आज की वीडियो में हम क्या सीखेंगे? आज हम करने वाले हैं Learning Science की बुक से Class 4 का चैप्टर, साइंस का ये चैप्टर है, chapter number 11, the earth and its neighbours. Chapter बहुत इंपॉर्टेंट है और बड़े ध्यान से समझिएगा। इस चैप्टर में काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको आज बहुत कुछ सिखाने वाली हैं। All credit goes to the writer as well as the publisher. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए यहाँ से शुरू करेंगे। The sky is full of heavenly bodies. भाई सबको पता है कि जो हमारा आसमान है, हमारा जो स्काई है, ये हेवनली बॉडीज़ से भरा हुआ है। Some of them are brighter than the others. कुछ जो हेवनली बॉडीज़ हैं वो दूसरे से काफ़ी ज़्यादा चमकीली हैं, ब्राइटर हैं। The tiny specks of light, जो छोटे छोटे आपको ऐसे स्पेक्स ऑफ लाइट्स ये आपको दिखते हैं, appears in the sky are called stars. हम इनको स्टार्स बोलते हैं। The slow moving bright bodies are called planets. और धीरे धीरे जो चमकीली बॉडीज़ जो ऐसे घूम रही होती हैं, हम उन्हें क्या बोलते हैं? हम उनको प्लैनेट्स बोलते हैं। ठीक है, आगे आ जाते हैं। स्टार क्या है भाई? A star is a huge ball of gases. जो स्टार होता है हमारा, ये बहुत बड़ी बॉल होता है गैसेस की। ठीक है, इसमें पूरा गैस भरी होती है। It gives our out light and heat. ये लाइट और हीट देता है। The sun is a star. अगर हम बात करें सूर्य की, तो सूर्य भी एक स्टार होता है, है ना। अब आइए, it is the star nearest to the earth. तो सूर्य एक ऐसा स्टार है जो हमारे अर्थ के काफ़ी पास है, इसी वजह से तो वो हमें इतना बड़ा दिखाई देता है, वरना बहुत सारे स्टार्स क्या कहें कि बोले ज़्यादातर जो स्टार्स हैं वो तो सब सन से बड़े ही हैं। तो some stars are smaller than the sun. कुछ स्टार जो हैं वो छोटे हैं सन से, and some are thousand times bigger, है ना। कुछ जो हैं वो थाउजेंड टाइम्स बड़े हैं, मतलब अगर, अ, सन का, उम, साइज़ अगर आप वन माने तो उनका साइज़ थाउजेंड हो जाएगा, इतना ज़्यादा वो बड़े हैं कुछ स्टार्स। लेकिन क्या होता है, स्टार्स जो है हमें वो छोटे क्यों दिखते हैं? क्योंकि हमसे बहुत ज़्यादा दूर हैं। ठीक है, अब आइए, स्टार्स शाइन करते हैं फॉर मिलियंस ऑफ ईयर्स से, बहुत ज़्यादा इतने पुराने साल से स्टार्स शाइन करते आ रहे हैं। Many patterns of the stars हमें विजिबल होते हैं। रात को ऐसा लगता है, कभी लगता है क्वेश्चन मार्क बन गया है, कभी कुछ। आप रात को आसमान में लेट के देखिए तो आपको ना ऐसे बहुत सारे अलग-अलग पैटर्न दिखाई देंगे। तो उन पैटर्न्स को वी कॉल दीज पैटर्न्स, हम उनको कॉन्स्टिलेशंस बोलते हैं, जो ऐसे अलग-अलग डिज़ाइंस बन जाते हैं। ठीक है, the stars we see in the night sky, जो स्टार्स हमें रात को स्काई में दिखाई देते हैं, are only a part of huge star cloud. वो एक केवल एक पार्ट है स्टार क्लाउड का। This star cloud is called Milky Way galaxy. इस स्टार क्लाउड को हम क्या बोलते हैं बच्चा? मिल्की वे गैलेक्सी बोलते हैं। अब आगे आ जाते हैं, which has billions of stars. Milky Way galaxy में तो बिलियंस ऑफ स्टार्स हैं। Milky Way is a spherical shaped galaxy. जो स्पायरिकल शेप है इसकी, मतलब इस गैलेक्सी की जो शेप है मिल्की वे गैलेक्सी की, वो स्पायरिकल है। ठीक है, there are billions of galaxies. अगर हम बात करें कि कितनी गैलेक्सीज होंगी तो बिलियंस ऑफ गैलेक्सीज, आप तो गिन भी नहीं सकते, इतनी ज़्यादा हैं। कहाँ पर है भाई? हमारे पूरे यूनिवर्स में। यूनिवर्स यानी कि सब कुछ, यूनिवर्स में सब कुछ आ जाता है आपका, you know sun moon planet सब कुछ आ जाता है आपका। Can you imagine how big our universe is? ना बाबा ना, इतना बड़ा होता है, हम इमेजिन भी नहीं कर सकते यूनिवर्स। ठीक है, The earth, planets की बात करें हम तो the earth on which we live, वो भी एक प्लानट है, जो धरती जिस पे हम रहते हैं ये भी एक planet and does not have light और हीट ऑफ इट्स ओन, और इसकी अपनी कोई लाइट और हीट तो नहीं है, राइट। आगे आ जाते हैं। हाउ एवर, फिर भी when the sun's light falls upon the earth it shines, लेकिन फिर भी जब अर्थ की जो अर्थ पर सूरज की जो रोशनी है वो पड़ती है वो चमकती है। Planet is much smaller in size, planet जो होते हैं वो साइज़ में बहुत छोटे होते हैं देन स्टार। स्टार्स बहुत बड़े होते हैं, प्लानट काफ़ी छोटे होते हैं उसके मुकाबले। The earth is the earth is one of the eight planets, आठ प्लानट्स की अगर हम बात करें उसमें से हमारी अर्थ भी एक है that moves in their orbits around the sun. और ऑर्बिट क्या होता है? ये देखो ये सन है, इस सन के किनारे किनारे ऐसे रास्ते बने हुए हैं, इन रास्तों को हम ऑर्बिट बोलेंगे। हर प्लानट जो है अपने अपने ऑर्बिट में ऐसे घूमता रहता है और सूरज का चक्कर ऐसे लगाता रहता है, ठीक है। The earth is one of the eight planets that moves in their orbits around the sun. Five have been known to man for a long time. भाई आठ में से पाँच का जो नाम है वो तो बहुत समय से इंसान को पता था, जैसे मरकरी है, वीनस है, मार्स है, जुपिटर है, सैटर्न है, इनके बारे में तो व्यक्ति बहुत पहले से जानता था। लेकिन दी अदर्स नेमली यूरेनस हो गया या नेपट्यून हो गया, were discovered after the invention of the telescope. लेकिन इनके बारे में जब पता चला, जब कि टेलीस्कोप का आविष्कार हुआ, तब इंसान को इसके बारे में पता चला, क्योंकि टेलीस्कोप देखो एक ऐसी मशीन, एक ऐसा यंत्र होता है जिससे आप बहुत दूर की चीज़ भी आराम से देख पाते हैं। We thought, हम सोचते हैं there were nine planets, हम ऐसा सोचते थे, थॉट आ गया ना, पास्ट टेंस आ गया, तो हम ऐसा सोचते थे कि भाई नाइन प्लैनेट्स होंगे, लेकिन क्या रहा कि Pluto was the ninth planet. उस समय जब हम काउंट करते थे नौ प्लैनेट्स में, तो प्लूटो को भी हम उसमें काउंट करते थे। हाउ एवर, फिर भी, लेकिन अब क्या है कि Pluto is no longer considered as a planet, हम प्लूटो को प्लैनेट नहीं कंसीडर करते। It was called a dwarf planet in 2006। 2006 में से ड्वार्फ प्लैनेट कह दिया गया। And then a Plutoid in June 2008, अब इसको प्लूटॉइड का नाम दिया गया 2008 में। The planets were named after the god and goddess of Greece. Planets का नाम दिया गया था गॉड या फिर देवी देवताओं के नाम पर ग्रीस और रोम के। मार्स फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें तो रोमन गॉड ऑफ वॉर के नाम पर, युद्ध के देवता के नाम पर मार्स मंगल ग्रह का नाम रखा गया। When you look at the stars, जब आप सितारों की तरफ देखते हैं, try to look for the planets among them, तो उनके अंदर आप देखिए प्लैनेट्स भी आपको दिखाई देंगे। यू कैन ईजिली स्पॉट कर सकते हैं, एटलीस्ट टू थ्री तो आप प्लैनेट्स उसमें से देख ही सकते हैं, आपको नज़र आने लगेंगे, ठीक है। Venus is covered with thick white clouds. Venus जो है, ठीक है, वो थिक वाइट क्लाउड से भरा हुआ है, कवर है एक तरीके से। द क्लाउड्स ट्रैप करके रखते हैं the heat of the sun को। So surface of the Venus बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। And the rocks are hotter than boiling water. चट्टानें इतनी गर्म हैं वीनस पे कि बॉइलिंग वाटर से भी ज़्यादा गर्म है। Mars look different from the others. Mars जो है दूसरों से काफ़ी डिफरेंट दिखता है as it is reddish in colour. Mars का कलर कैसा होता है? मंगल ग्रह है, ठीक है। मार्स मतलब मंगल, और मंगल का रंग क्या होता है? लाल, ठीक है। अब आ जाइए, Mercury and Venus are seen in the morning and evening. बात करें मरकरी और वीनस की तो ये दिखाई देते हैं मॉर्निंग में, सुबह के समय और शाम के समय, ठीक है। Venus is called the morning और इवनिंग स्टार, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। मॉर्निंग और इवनिंग स्टार कैसे कहते हैं वीनस को। Jupiter is the bright and is the largest of all planets. Jupiter जो होता है वो सबसे ज़्यादा चमकीला और सबसे बड़ा प्लानट होता है। Saturn is not so bright. Saturn जो शनि देव है वो इतना ब्राइट नहीं होता, लेकिन it has the system of rings around it. तो रिंग्स पूछा जाता है, ये मान लो सैटर्न है तो इसके आसपास ऐसे रिंग्स बने हुए हैं, ऐसे रिंग्स बने हुए हैं, ठीक है। इट है the planet that are farther away, जो हमसे बहुत दूर है, can be seen only with the help of telescope. बस हमने टेलीस्कोप की मदद से देख सकते हैं। हम बात करते हैं भाई सैटेलाइट्स क्या होती हैं, तो satellites are small heavenly bodies, छोटी छोटी हेवनली बॉडीज, छोटी मतलब इतनी छोटी भी नहीं होती, सैटेलाइट्स भी काफ़ी बड़ी होती है। मून भी एक सैटेलाइट ही है जो रिवॉल्व करते हैं प्लानेट्स के अराउंड। लाइक धरती एक प्लानेट है तो धरती का चक्कर कौन लगा रहा है बच्चे? ये मून लगा रहा है अपने ऑर्बिट पर, राइट, मून लगा रहा है, तो मून हमारा सैटेलाइट है। तो जो प्लानेट का चक्कर लगाते हैं वो सैटेलाइट कहलाते हैं। Some planets have their own satellite, कुछ प्लानेट्स हैं जिनकी अपनी ही सैटेलाइट होती है, और मून जो है वो नेचुरल सैटेलाइट है अर्थ की। कुछ तो अब आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स भी बनाई गई है ना, देखो सैटर्न आप देख रहे हो इसके आजू बाजू रिंग्स बने हुए हैं ऐसे, ठीक है। यूरेनस, नेपट्यून, और देखो जुपिटर कितना बड़ा है जुपिटर, हाँ। तो ये सब अच्छे से देखना और आगे आ जाते हैं। अब यहाँ जो जानकारी है ना कि बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। मरकरी को हम हिंदी में बुध कहते हैं, ठीक है, और ये बॉइलिंग हॉट रहता है बहुत ज़्यादा, दिन में बिल्कुल फ्रीजिंग कोल्ड हो जाता है, आ, मतलब रा, रात में फ्रीजिंग कोल्ड हो जाता है, दिन में बॉइलिंग जो है हॉट रहता है। इससे ऐसे ही वीनस की अगर हम बात करें तो इसे शुक्र भी कहा जाता है। अगर हम ऑर्डर और डिस्टेंस फ्रॉम दी सन देखें तो मरकरी फर्स्ट नंबर पे है, तो वीनस सेकंड नंबर पे है। वीनस जो है वो ब्राइटेस्ट प्लैनेट आता है, इसको हम मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार भी कहते हैं, ठीक है। It is seen at dawn और डस्क, सुबह शाम के समय जब दिन निकलता हुआ हो या फिर छिपता हुआ हो उस समय से देखा जा सकता है। अर्थ का हिंदी में नाम पृथ्वी है, थर्ड नंबर पे आता है। ये ओनली प्लानट है जो सपोर्ट करता है हमारी जीवन को, क्योंकि यहाँ पर एयर और वाटर वगैरह है, एटमॉस्फेयर है। हम्म। मार्स को हिंदी में मंगल कहते हैं, चौथे नंबर पे आता है और कवर्ड होता है विद रेड डस्ट, इसीलिए लाल ग्रह भी इसे कहते हैं। अपीयर होता है रात को, लाल लाल, लाल दिखाई देता है। Thus is called the red planet. इसका नाम आता है, मार्स का नाम रोमन गॉड ऑफ वॉर के नाम पर। जुपिटर जो होता है बृहस्पति कहलाता है, पाँचवें नंबर पे आता है, लार्जेस्ट और फास्टेस्ट स्पिनिंग प्लानट, ऐसे घूम रहा है बहुत तेज तेज तेज, लार्जेस्ट और फास्टेस्ट स्पिनिंग प्लानट है। इसका वेट होता है लगभग 318 अर्थ के बराबर। अर्थ का अगर एक किलो वेट मानो तो 318, इतना ज़्यादा इसका वेट होता है। वाइडर होता है अर्थ से लगभग ग्यारह गुना साइड बाय साइड, ठीक है, इलेवन अर्थ के बराबर मतलब चौड़ा होता है एक अर्थ। ये तो ये ग्यारह अर्थ के बराबर चौड़ा रहेगा, ऐसे ऐसे करके ग्यारह अर्थ के बराबर ऐसे वाइड रहता है, ठीक है। सैटर्न को हम बोलते हैं शनि, और इसमें जो होता है सिक्स नंबर पे आता है, और its rings are made up of ice, rocks और डस्ट से बनी होती है। यूरेनस की बात करें, इसको आर एन भी बोलते हैं, और सेवन्थ नंबर का है, कवर्ड होता है thick layer of beautiful blue green gases से। नेपट्यून की अगर हम बात करते हैं तो एट्थ नंबर पे आता है, हैज़ कोल्ड विंड्स, अब ब्लो करती हैं स्पीड पे बहुत ज़्यादा, that of the flying plane, जैसे फ्लाई करता है ना प्लेन उतनी ही ज़्यादा। अब आप सोच रहे होंगे नंबर्स क्या हैं, नंबर है मून के, तो मरकरी का कोई चंद्रमा नहीं होता, कोई मून नहीं होता, वीनस का भी कोई मून नहीं होता। अर्थ का हमारा एक ही मून है, हमें पता है। मार्स के दो मून होते हैं, और जानते हैं अब जुपिटर के सिक्सटी सिक्स मून होते हैं, सैटर्न के सिक्सटी टू मून होते हैं, यूरेनस के ट्वेंटी सेवन, नेपट्यून के थर्टीन। और ये सारे क्वेश्चंस जो हैं बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये पोर्शन जो इस चैप्टर का है ना, ये चार्ट वार्ट वाला पोर्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, अच्छे से याद कीजिएगा। ऐसे आगे आ जाते हैं। सोलर सिस्टम की बात करें, the sun, the eight planets जो अराउंड रिवॉल्व कर रहे होते हैं सन के, मतलब आठ प्लानट सूर्य और उसके आठ प्लानट जो उसके चक्कर लगा रहे हैं, और उन आठ प्लानट की जो सैटेलाइट है, ये मिलकर बनाती है हमारा सोलर सिस्टम। सन, जो सन के चक्कर लगा रहे हैं वो वाले प्लानट, और जो प्लानट्स का चक्कर लगा रही हैं वो सैटेलाइट्स, ठीक है, ये सब। अब आइए our planet earth की अगर हम बात करते हैं तो अर्थ हमारा प्लानट है भाई जिस पे हम रहते हैं, ठीक है। क्यों प्लानट है? क्योंकि जो सूर्य का चक्कर लगाता है वो प्लानट है। The earth is a beautiful planet, earth जो है बहुत सुंदर प्लानट है। It has land and water, यहाँ पर भूमि है, यहाँ पर पानी है, यहाँ पर माउंटेन्स और वैलीज हैं, हिल्स हैं, प्लेन्स हैं। It has flowers and you know plants, animals, people सब यहाँ पर है। हाउएवर फिर भी it has not always been like this. देखो ऐसी अर्थ जैसी आज हमें दिखती है वैसी तो नहीं थी पहले। It was born as a huge ball of dust and hot gases. तो बहुत बड़ा आग का गोला था एक तरीके से, आग, धूल और गैसेस का एक गोला था। The ball kept on spinning, और ये बॉल घूमती गई, घूमती गई, घूमती गई। As it is spun the outer surface जो है वो धीरे धीरे ठंडा होने लगा और हार्ड होने लगा। कुछ गैसेस जो थी स्केप हो गई, यहाँ से बाहर निकल गई, while some are trapped inside. कुछ जो है इसके अंदर ट्रैप हो गई, फंस गई, कुछ गैसेस बाहर निकल गई और कुछ अंदर फंस गई। Today the earth is like a half boiled egg. ऐसा हो गया अर्थ जैसे कि आधा उबला हुआ अंडा हो। Its outer surface is hard, जो इसका बाहर का सरफेस है है ना, हार्ड है, बट डीप इनसाइड अगर हम बात करें इसमें हॉट पिघला हुआ मटेरियल है, जैसे अंडे में पिघला हुआ होता है ना वाइट वाला पोर्शन, वैसे ही। और आउटर सरफेस जैसे जो क्रस्ट है, जैसे छिलका होता है अंडे का, ऐसे ही हम क्रस्ट वाले पोर्शन पे हम रह रहे हैं। जो इनसाइड पोर्शन होता है वो कोर होता है, जैसे अंडे का यॉक होता है। Between the only crust and inner core there are layer of rocks, minerals, you know, mantles solid form में है। इस लेयर को हम मैंटल बोलते हैं, ठीक है। Today even after millions of years the core has extremely high temperature. Core की बात करें, बिल्कुल सेंटर की बात करें, यहाँ पर कोर में ये देखो सेंटर में बहुत ज़्यादा, ये बहुत ज़्यादा गर्म है, यहाँ टेम्परेचर बहुत हाई है। फिर मेंटल का टर्न आता है और बाहर क्रस्ट वाले टर्न पे आप रह रहे हैं। हुँ?
अब आते हैं यहाँ पर, कुछ लाइन रह गए शायद, ये रहा, यहाँ से लेते हैं। Today even after millions of years the core has an extremely high temperature है and is under great pressure, ये रहता है। The boiling liquid and gases of the core push against the outer crust, बाहर की तरफ पुश करते हैं। The weak spot से क्या होता है, अर्थ क्रैक हो जाती है और प्रेशर की वजह से क्या होता है, letting the hot boiling liquid बाहर आ जाता है और गैसेस बाहर आ जाती हैं। इसको हम वॉल्केनो बोलते हैं। मतलब क्या होता है, देखो ये ना हमारी अर्थ की कोर है मान लो, है ना, अंदर बीच में। अब यहाँ पर चट्टानें, अब यहाँ से टेम्परेचर हुआ, इन चट्टानें टूटी, पिघली और इतना पिघला हुआ मटेरियल गर्म बहुत ऐसे लावा बन के बाहर निकल जाता है, है ना, इसको हम वॉल्केनो बोलते हैं। अभी आ जाते हैं एक्टिव वॉल्केनो क्या होता है, one of which erupts regularly, जो रेगुलरली होते रहते हैं। और डोरमेंट वॉल्केनो क्या होता है, is one which is not erupted for a long time, जो बहुत टाइम से इरप्ट ही ना हुए हों। Volcano is said to be extinct, कुछ वॉल्केनो को कहा जाता है कि अब एक्सटिंक्ट हो गए, इनका अस्तित्व ही गायब हो गया, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा से टाइम से ड्यूरिंग रिकॉर्डेड हिस्ट्री में वो इरप्ट ही नहीं हुए। मूवमेंट ऑफ द अर्थ की अगर हम बात करें तो the earth moves on its axis, earth अपने एक्सिस पर ही मूव करती है। The axis of the earth is an imaginary line, imaginary line है, मतलब सच्ची में तो कोई एक्सिस है नहीं, है ना। That runs through centre of the earth. Axis कैसे रहता है, ये लाइन, ये लाइन, ये एक्सिस है, ठीक है, इस पर गोल गोल घूमती रहती है earth. The two points where the axis seems to enter, वो नॉर्थ पोल और साउथ पोल है। ये देखो, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, ठीक है। अब आ जाइए, the equator is another imaginary line around the earth. Equator, ये, ये बीच वाली लाइन जो अर्थ को दो भागों में डिवाइड करता है, ये जीरो डिग्री पे रहता है, ठीक है, ये इक्वाटर होता है। ये अर्थ को इक्वली हाफ हाफ पोर्शन में बांट देता है। ऊपर वाला पोर्शन हमारा, ये जो ऊपर वाला पोर्शन है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर कहलाता है, नीचे वाला साउदर्न हेमिस्फीयर कहलाता है। The movement of the earth on its axis, अपनी एक्सेस पर ही अर्थ जो है घूमती रहती है, उसको हम रोटेशन कहते हैं। इसकी वजह से दिन रात होते हैं। Besides rotating on its you know axis, the earth also revolve करती है अराउंड दी सन, सन का भी चक्कर लगाती है। और ये मूवमेंट को हम the movement of the earth around the sun, हम उसको रेवोल्यूशन बोलते हैं, जिससे कि सीजन्स बदलते हैं। The earth moves continuously, earth लगातार घूमती है, it revolves around the sun in a fixed path, जिस रास्ते को हम ऑर्बिट कहते हैं। जैसे सन है, ये ऑर्बिट है, तो ये ऑर्बिट इस रास्ते पर, ये रास्ते को ऑर्बिट बोलते हैं। मूव, अर्थ जो है वो चक्कर लगाएगी सन का, ठीक है। सन के चक्कर लगाने को क्या कहते हैं, हमारा रेवोल्यूशन कहते हैं। और अपनी एक्सिस पे से गोल गोल घूमने को हम क्या बोलते हैं, रोटेशन बोलते हैं। रोटेशन से दिन रात और रेवोल्यूशन से सीजन्स बदलते हैं। अब आइए आगे, one revolution is completed in about 365 and half days में, इतने में हमारा वन रेवोल्यूशन कंप्लीट हो जाता है। इस टाइम पीरियड को हम सोलर ईयर बोलते हैं। हम्म।
Longer days of summer changes into shorter days of winter. This means that the length and the temperature of the days change होते रहते हैं। This causes seasons spring, summer, autumn, winter, क्योंकि सूरज का चक्कर लगाती है जब धरती, तो उसकी वजह से धरती मतलब अलग अलग जगह पहुंचती है अपने ऑर्बिट पर ही, उसी से हमारे सीजन्स बदलते हैं। The axis of the earth जो है वो थोड़ा सा टिल्टेड है, थोड़ा सा थोड़ी सी झुकी हुई है, है ना। दिस इज़ दैट्स वाई जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है जब अवे होता है सन से तो साउदर्न हेमिस्फीयर जो है वो उसके पास की तरफ चला जाता है, और वैसे ही वैसा वर्सा मतलब उल्टा होता है। Southern hemisphere is towards it, लेकिन अगेन द साउदर्न हेमिस्फीयर जब अवे जाता है फ्रॉम द सन तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर टूवर्ड्स इट हो जाता है। So the season of the northern hemisphere can never be same. Season तो कभी भी नॉर्दर्न और साउदर्न हेमिस्फीयर के सेम नहीं हो सकते। हाउ आर सीजन्स फॉर्म्ड? ये सीजन्स बनते कैसे हैं, मतलब मौसम कैसे बदल जाता है। What happens when the earth goes around the sun? क्या होता है जब अर्थ जो है वो सन का चक्कर लगाती है। When the north pole is towards the sun, जब नॉर्थ पोल सन की तरफ होता है, it is summer in the northern hemisphere, तब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर का सीजन होता है। The day seems to be hotter, दिन गर्म हो जाते हैं, बिकॉज क्या होता है, सन रेज फॉल होती हैं directly, right. At the north pole there is sunlight for almost पूरा दिन रहती है, एंड सम पार्ट पे इवनिंग में भी रहती है। During this time the south pole जो होता है बेचारा हमारा जो है वो सन से दूर हो जाएगा। जब नॉर्थ पोल सन के पास होगा तो साउथ पोल ऑटोमेटिकली दूर हो जाएगा, ठीक है। So the sun's rays do not reach the south pole and there is not much daylight. तो वहाँ पर विंटर सीजन होता है उस समय। मतलब जो ना हमारी ये धरती है ना, यह नॉर्दर्न, ये हाँ हेमिस्फीयर, ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, ये साउदर्न। जब नॉर्दर्न में गर्मियाँ तो साउदर्न में सर्दियाँ, जब साउदर्न में सर्दियाँ तो नॉर्दर्न में गर्मियाँ, मतलब उल्टा सीज़न चलता है यहाँ पर। When the north pole is turn away, जब नॉर्थ पोल टर्न अवे हो जाए फ्रॉम द सन तो वहाँ पर विंटर हो जाएगा, भाई दूर हो जाएगा सन से तो विंटर हो जाएगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। द डेज वहाँ पे शॉर्टर हो जाएंगे and sun seems low in the sky. Now in the summer in the southern hemisphere, फिर वही उल्टा हो जाता है, वही बता रहे हैं। आप वापस से आ जाते हैं आगे, ये देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बनाने के लिए भी आ जाता है आपका। चलो आगे आ जाते हैं। Look at this near, look at the region near the equator. Equator क्या है? धरती के बीच की वो लाइन इमेजिनरी जो कि धरती को दो बराबर भागों में बांटती है। यहाँ पर सन की रेज पड़ती है डायरेक्ट हमेशा, ठीक है, हमेशा, ठीक है। This part gets almost the same amount of sunlight all the year, same amount of sunlight पड़ता है यहाँ पर पूरे साल, ठीक है। तो इसीलिए क्या होता है, it is like that summer throughout the year, sorry it is like summer throughout the year. यहाँ पर पूरे पूरे साल ही गर्मियों का सीज़न रहता है। डेज एंड नाइट्स आर बारह बारह घंटे के बराबर के होते हैं। If the axis of the earth was not tilted, अगर एक्सिस टिल्टेड नहीं होता, ठीक है, तो distance from the south pole and north pole from the sun would have been same, लेकिन ऐसा है नहीं, सेम नहीं है डिस्टेंस नॉर्थ पोल और साउथ पोल से। Both the hemisphere would have receive the same amount of heat, अगर ऐसा होता तो। There would have been no change in seasons भी नहीं बदलते। सो टू फैक्टर्स जो कॉज करते हैं सीजन्स का वो ये हैं, पहले ये याद कर लेना, ये आएगा पेपर में कि एक तो टिल्टेड है अर्थ अपने एक्सिस पर, दूसरा रेवोल्यूशन ऑफ द अर्थ की वजह से।
सीजन्स बदलते हैं। Festivals and you know heavenly bodies की अगर हम बात करें, you must have seen in your school daily diary में, आप कैलेंडर्स में आपने देखा होगा हॉलीडेज होते हैं, ईद, जो कि डिपेंड करती है कि भाई मून कब दिखाई देगा। जब चाँद नज़र आता है तो कहते हैं भाई हमारा ईद है उस दिन। तो this is because Islamic calendar base होता है फेसेस ऑफ द मून पे। मैनी अदर इंडियन फेस्टिवल्स वो भी जो है वो लिंक रहते हैं इस चीज़ से, तो many other Indian festivals are also linked movement of the moon, the planets, the sun and the seasons. तो होली मार्क्स करती है coming of spring season, Baisakhi, Onam, Pongal, Bihu, Lohri, ये लिंक करते हैं अलग अलग सीजन से। And the days of the week of Indian calendar are named after the planets, तो प्लैनेट्स के नाम पे ही हमने रखे हुए हैं days of the week, like Sunday, Monday वगैरह, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यू नो शनिवार मीन्स द डे ऑफ शनि और सैटर्न, इस तरीके से हमने रखे हुए हैं। मंगल का दिन है तो मंगल ग्रह होता है। तो बस यहाँ फिनिश हो जाता है ये चैप्टर। वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.